तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो swallowed star के Next in novel के एपिसोड नंबर 387 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि यहाँ पे Luo Feng अपने primal chaos city में वापस जा रहा होता है और वो वहाँ पे चला भी जा चुका था। अब फिर हमें सीन चेंज कर प्राइमर सिटी के सिटी के ऊपर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे शिप फाइनली मिड एयर में स्टॉप होता है। वहाँ पे हमें कैप्टन को दिखाया जाता है, जहाँ पे वो कैप्टन Luo Feng को बाहर बुलाता है। Luo Feng भी बाहर निकलकर प्राइमर केओस सिटी की तरफ देखने लगता है, जहाँ पे उसकी केओस एनर्जी को Luo Feng फील कर पा रहा था कि ये एक एंशिएंट एनर्जी है। अब जब से Luo Feng सिटी लीडर का डिस्पल बना है, उसके पास ये राइट आ चुका है कि वो यहाँ पे परमानेंट रेसिडेंस ले सकता है। एक्चुअली देखा जाए तो ये एक हेवनली ब्रिज अलोन के काफ़ी है और उसके पास पहले राइट था जब वो हेवनली ब्रिज को पास आउट कर गया था। अब दिखाया जाता है Luo Feng जैसे ही वहाँ आता है, कई सारे डिस्पल Luo Feng की तरफ देखकर उससे पैसिनेट होकर कहते, सीनियर Luo Feng आप यहाँ पे आ गए हैं। यहाँ पे Luo Feng ने ट्रूयान के बगल में ही अपने घर को बनाया होता है, जिसके बाद दिखाया जाता है कि वो अपने यार्ड में जाकर रुक जाता है और वहाँ पे ट्रूयान की वॉइस उससे कहती है कि मैंने सुना है कि तुम यहाँ पे आ गए हो, आखिर तुम यहाँ पे क्यों नहीं आ रहे हो? तो ये सुनकर Luo Feng भी स्माइल करता है और वहाँ पे डोर से इंटर कर लेता है। अब ट्रूयान वहीं पे बैठ जाते हैं और एक वेब के साथ दरवाज़ा भी बंद हो जाता है, जिसके बाद ट्रूयान वहाँ पर बैठ के Luo Feng की तरफ देखकर कहते हैं कि यहाँ पे आखिर क्या है, क्या तुम्हारे पास कुछ नहीं है जो तुम मुझसे आके मिल सकते हो? यहाँ पे Luo Feng अपने पास से वाइन निकालता है जो कि उसके टीचर ने उसे लाने के लिए कहा होता है, और ये वाइन एक पान के साइज जितनी छोटी होती है, उसकी शेप बहुत ज़्यादा पेक्यूलियर होती है। वो एक ओरांगुटान शेप की बनी हुई होती है, उसके सरफेस पे कॉम्प्लेक्स इनकार्विंग्स बनी हुई होती है। Luo Feng अपने टीचर के सामने उसे रख देता है। Luo Feng सीरियसली होके कहता है कि जैसा कि आपने कहा था कि जब मैं आपसे विजिट करने आऊँ तो आपके लिए अच्छा वाइन लेके आऊँ, मैं यह आशा करता हूँ कि ये आपको सेटिस्फाइड कर सके। अब ट्रूयान उस बोतल की तरफ देख कर कहते हैं कि मैं इससे बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ, और वो उसको टच करने लगते हैं और वो कहते हैं इंडीड यही तो मैं चाहता हूँ। अब यहाँ पे उस देखकर हैरान भी हो गए होते हैं और कहते हैं कि जिन लोगों के पास ह्यूमैनिटी में बहुत ज़्यादा पैसा होता है वही लोग सिर्फ इसको अफोर्ड कर सकते हैं, और इसको मिला दिया जाए तो ये तो पूरे के पूरे इम्पीरियल लिमिट के वेल्थ के बराबर है। वो कहता है कि मैं यहाँ पे सिर्फ इसको एक गिलास ही ट्राई नहीं किया हूँ आज तक, चलो मैं आज इसको कर भी दूंगा। वो स्माइल करने लगते हैं और वो कहते हैं मेरे प्यारे डिस्पर, तुम तो एक ब्लेड रिवर एम्पर हो, लगता है तुम्हारा आउटर रीजन्स वर्ल्ड में रिवॉर्ड्स बहुत ही अच्छा है, इसलिए तुम ये वाइन लाए हो ना। तो लूफेंग हंसने लगता है। अब बताया जाता है कि ऑफकोर्स लूफेंग का जो आउटर रीजन में जो रिवॉर्ड होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। पहला तो उसे स्टार टावर का इनहेरिटेंस मिला होता है, साथ में उसे स्टार मैप और पेयर टावर मिला होता है। छः हज़ार टॉर्चर के बाद यहाँ पे उसकी विल पावर और सब चीज़ इवॉल्व हो चुकी थी, उसकी बीस्ट गॉड प्रेजेंस भी अपने अलग लेवल पे आ चुकी थी। और पैसों के मामले में देखा जाए तो इस एक महीने के मैच केयर के दौरान वहाँ पे उसने 40 बैटल्स को किए हुए थे और सबके पास बिलियंस में वर्थ मौजूद थी। सबको मिला के लूफेंग के पास आखिर कितना होगा, और उसके पास तो कई सारे खजाने भी थे। यहाँ पे लूफेंग उन सबको कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स में भी चेंज कर सकता था। अब लूफेंग कहता है कि अगर यहाँ पे इतना बड़ा रिवॉर्ड नहीं होता तो मैं यहाँ आपके लिए पर्पल फ्लेम ए पॉइंट भी अफोर्ड नहीं कर सकता था। और जब मैं यहाँ पे रिटायर हुआ था तो मैंने इस बोतल को आर्मी सिस्टम में डिस्कवर किया था। मैं इसको देखकर शौक हो गया था, जिसके बाद मैंने इसको बिना किसी हेसिटेशन के इसको ख़रीदा था और आपके पास ले आया। तो ये सुनकर टू यान भी हंसने लगते हैं। वो अपने हाथों में बॉटल लिए होते हैं और वो अभी बहुत ही खुश होते हैं। पर्पल फ्लेम ए पॉइंट ये कुछ ऐसा था जो कि एक स्पेशल लाइफ फॉर्म से ही बनता है। ये पर्पल फ्लेम एप ही प्रोड्यूस कर सकते हैं। यहाँ पे ट्रू यान भी एप के रेस से ही होते हैं। यहाँ पे इसका जो नेम एप होता है इसका मतलब ये नहीं कि एप और ह्यूमन के ब्लड से ही ये बनाया गया है, इसका उससे कोई भी रिलेशन नहीं है। ऑफ कोर्स इसका मतलब ये हुआ कि ये यूनिवर्स में पर्पल फ्लेम्स मौजूद है जिसको एप के नाम से रिसेंबल किया जाता है। और एक्चुअली ये एक मिस्टीरियस फ्लेम है जिसमें पावरफुल एनर्जीज मौजूद हैं और यहाँ पे total ten thousand purple flames apes इस यूनिवर्स में मौजूद हैं और इसके नंबर्स तो दिन पर दिन घटते ही जा रहे हैं। लेकिन देखा जाए तो जैसे जैसे इसकी संख्या घटते गए वैसे उसके उसके और भी ज़्यादा दाम बढ़ते गए हैं। यहाँ पे नाइटी इन सबको प्रोड्यूस कर सकते हैं, इन सबको पी सकते हैं, इन सबका खर्चा उठा सकते हैं। और ये रिनोवर्ड वाइन भी है जो कि बहुत ही पॉपुलर है। और वाइन की इसके फ्लेवर की बात करें तो ये टॉप क्लास में आती है, जिसको पीने में बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसके बेनिफिशियल भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। अब वाइन ऐसे ही महंगे थोड़े ना होते हैं, इसके वाइन पीने के कारण किसी की बॉडी और सोल दोनों यहाँ बेनिफिट पा लेती है। जो भी इसको पिएगा वो आराम से फायर लॉ के कंप्रीहेंशन को ग्रो कर पाएगा अपनी बॉडी में, उसकी बॉडी फायर लॉ को अडेप्ट कर पाएगी, वो स्ट्रांग बन जाएगा। सेकेंड ये है कि इसको पीने के लिए होता है। अब यहाँ तक कि स्ट्रांग वंस भी नाइट और कई कई सारे बंदे होते हैं वो भी इस सब के एक कप को नहीं पी पाते हैं, लेकिन वो नेचुरली ड्रंक हो जाते हैं और वो थोड़ी देर बाद ही होश में आ पाते हैं। इसके इफेक्ट भी बहुत ज़्यादा है। अब इनके अलावा दो पॉइंट्स हैं। अब इसके अलावा भी कई सारे एबिलिटीज़ इसके मौजूद है। यहाँ पे ऐसी एबिलिटीज़ बता रहे हैं तो इसको मैं स्किप करता हूँ, ये तो सिर्फ एक वाइन ही है। अब लू फेंग यहाँ पे उस वाइन को खरीदने के लिए 80 बिलियन को खर्च किया होता है और ट्रुयान उससे कहते हैं कि तुम्हारा लक तो सच में अच्छा है, आर्मी सिस्टम के पास कई सारे ट्रेजर्स है जो कि काउंटलेस रेस को वो प्रोवाइड करते हैं और वो होंग अलायंस से ज़्यादा बड़े भी नहीं हैं, लेकिन फिर भी उनकी पावर बहुत ज़्यादा है और वो ट्रेजर तो प्रोवाइड करते हैं जो शायद ट्रेजर ट्रप से आते हैं जो कि आर्मी में मौजूद होती है और वहाँ पे पावरफुल वॉरियर्स भी अगर इस वाइन को डिस्कवर कर पाएंगे, लेकिन फिर भी कुछ ही बंदे इन सबको अपने लिए खरीद पाते हैं। अब लू फेंग स्माइल करते हुए कहता है कि हाँ आपने सही कहा, यहाँ पे उस ट्रॉप में सिर्फ एक ही मौजूद था। तो ट्रुयान कहते हैं कि यहाँ तक कि मैं भी उस ड्रिंक को अफोर्ड नहीं कर सकता हूँ, इसलिए मैं इस ड्रिंक को, वाइन को अभी थोड़ा सा ही पीऊँगा, मैं यहाँ पे इसको बचा लूँगा ताकि मैं अपने कुछ अच्छे भाइयों के लिए पिला सकूँ। तो ये सुनकर लू फेंग हंसने लगता है। अब इसके बाद ट्रुयान उससे पूछते हैं कि आखिर तुम्हारा यहाँ पे रिटर्न आने के बाद क्या प्लान है। तो लू फेंग कहता है कि पहले मैं यहाँ पे प्राइमर स्काई माउंटेन का अटेम्प्ट लेने के लिए जाऊँगा, यहाँ पे इसके बाद मैं सीक्रेट रीजन को एक्सप्लोर करने के लिए भी जाऊँगा। वो कहता है टीचर आप रिलैक्स करें, डेफिनेटली वो डेंजरस रीजन है, लेकिन मैं इन सब के बारे में जानता हूँ और मैं खुद को संभाल सकता हूँ। तो ट्रुयान भी रिलैक्स होते हैं और वो कहते हैं बहुत अच्छे, यहाँ तक कि तुम्हें फिर भी केयरफुल रहना होगा, सीक्रेट रीजन में डेंजर्स का यहाँ पे तुम्हारी सोच से भी ज़्यादा होता है और यहाँ पे कई सारे स्पेशल प्लेसेस भी है जहाँ पे यूनिवर्स के लॉ भी काम नहीं आते हैं। तो लू फेंग हाँ भी भरते हुए कहता है कि मैं समझ गया। ट्रुयान हंसते हुए कहते हैं कि ब्लेड रिवर, मैं तुम्हारी स्ट्रेंथ के बारे में जानता हूँ, ब्लेड रिवर का नाम तो आउटर रीजन्स वॉर में आंधी की तरह फैल गया है और ये बहुत ही एक्सट्रीमली रिनॉन्ड है जो कि ह्यूमैनिटी के एम्प्रेस में से एक है और तुम अभी टॉप मोस्ट में से एक आते हो। अब यहाँ पे ब्लेड रिवर से भी कई सारे स्ट्रॉन्गेस्ट है जैसे कि ट्रुयान, हेवनली फेयर, ये सारे इनविंसिबल एम्प्रेस है जो कि ट्रिलियंस ऑफ ईयर्स तक जी चुके हैं और उनकी पावर का अंदाज़ा भी आप लोग नहीं लगा सकते हैं। बात रही यंगर जनरेशन के टर्म्स में तो अभी के मर्तबा सेवन ब्लेड, मैंगसिव एम्पायर और कुछ और ही एम्प्रेस उनके कंपेरेबल करा सकते हैं। अब ट्रुयान कहते हैं कि तुम्हें अपने ब्लेड रिवर के आइडेंटिटी को टॉप सीक्रेट रखना होगा। मैंने यहाँ पे प्राइमर के सिटी से भी बात की थी, उन्होंने भी कहा था, इसी कारण उन्होंने सारे स्कैन्स को भी ब्लॉक कर दिया है और कोई भी तुम्हारे इस आइडेंटिटी के बारे में नहीं जान सकता है। तो लू फेंग भी यहाँ में बढ़ता और कहता है मैं समझ गया, और फिर वो हंसते हुए कहता है कि फिर ठीक है, तुम प्राइमर स्काउट माउंटेन की तरफ जाओ, मैं वहाँ पे हज़ारों सालों से गया हूँ।
और वहाँ पर मेरे पास अभी कुछ नहीं है तुम्हारे साथ डिस्कस करने के लिए। अब यहाँ पर तुम्हें ही आगे बढ़ना होगा, जिसके बाद वो उसी पर्पल फ्लेम एक पॉइंट को पीने लगते हैं और वो कहते हैं कि जब तुम स्काई माउंटेन को फिनिश कर दो तो आना मेरे साथ पीना। जिसके बाद लू फेंग भी हामी बढ़ता है और सीन चेंज कर हमें वर्चुअल यूनिवर्स स्काई माउंटेन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे दो बड़े माउंटेन्स होते हैं और उसके बीच में एक लू फेंग अपीयर हो जाता है। वो उस टॉलेस्ट ट्री के तरफ बढ़ने लगता है। अब वहाँ पे तीन माउंटेन्स मौजूद होते हैं, वो क्या होते हैं आपको आगे पता चल जाएगा। अब लू फेंग वहाँ नेचुरली जाता है ताकि वो उसको अटेम्प्ट कर सके। हमें सीन चेंज कर दिखाया जाता है कि वहाँ पे मैजेस्टिक माउंटेन के नीचे वाले हिस्से पे एक बंदा बैठा हुआ होता है, एक नहीं बल्कि तीन बंदे बैठे हुए होते हैं और वो वहाँ पे कुछ गेम्स ही खेल रहे होते हैं। फिर यहाँ पे दिखाया जाता है कि वहाँ पे एक बंदा कहता है कि वाई टाइप यहाँ पे कोई आया हुआ है। तो ये सुनकर वो तीनों बंदे खड़े हो जाते हैं और देखने लगते हैं कि आखिर यहाँ पे कौन बंदा है। यहाँ पे वो लू फेंग को देखकर जो टॉल और स्टडी बुलमैन जैसा होता है वो हंसने लगता है और वो कहता है तो ये आप है your majesty Lu Feng. अब उन्हें भी पता था कि ये सिटी लीडर की डिस्पल है, लेकिन यहाँ पे वो कहते हैं कि लगता है कि आप बहुत ही कॉन्फिडेंस है स्काई माउंटेन का एग्जाम देने के लिए। तो ये सुनकर एपमैन कहता है कि बुलहेड तुम आखिर ये क्या कह रहे हो, ये हमारे मैजेस्टी लू फेंग है, आखिर ये क्या नहीं कर सकते। तो वहाँ पे स्नेक लेडी भी होती है जो कि लू फेंग की तरफ देखने लगती है और वो कहती है your majesty क्या आप शुरू करने वाले हैं। अब यहाँ पे लू फेंग ये देखकर हंसने लगता है और कहता है कि ये तो बहुत ही फैमिलियर लग रहा है। तो ये सुनकर तो वो तीनों स्टन हो जाते हैं, ये फैमिलियर आखिर किस चीज़ की बात वो कर रहे हैं। लू फेंग स्माइल करते हुए उनके सामने एक सील को अपीयर करते हैं जो कि उसके हाथों में बना होता है। असल में वो एक बीस्ट गॉड आर्मेंट होता है। वो कहता है कि मैं अब शुरू करने वाला हूँ। अब यहाँ पे देखा जाए तो वर्चुअल मस में फाइट करना, उसके साथ ही टावर पर और साउ विंग्स स्टार मैप हर चीज़ वो चली जाती है। मतलब कि वर्चुअल मस में फाइट करते समय लू फेंग के पास इन सब चीज़ों का एडवांटेज नहीं होगा। और जैसा कि उसकी जनरल आर्मर जनरल सोल भी वो सभी उसकी पावर को बूस्ट नहीं कर सकते हैं। और अभी के मर्तबा लू फेंग सिर्फ एक नॉर्मल सेक्टर लॉर्ड्स का बंदा है जिसके पास नॉर्मल सेक्टर लॉर्ड की बॉडी और जीनियसेस मौजूद है। यहाँ पे सिर्फ उसकी एक ही चीज़ डिफरेंस करती है जो कि उसकी विल पावर और कॉन्शियसनेस की स्ट्रेंथ है, जो कि लू फेंग की अपनी पावर होती है। अब ऑफकोर्स देखा जाए तो बीस्ट गॉड आर्मर भी इन सब के जैसा ही होता है, वो एक सामान तो नहीं था और वो उसको यूज़ नहीं कर सकता था, लेकिन फिर भी वो सेक्टर लॉर्ड के अंदर काम की चीज़ थी क्योंकि वो एक टेक्निक थी जिसे कि लू फेंग सीखा होता है। अब बुलमैन अपने ह्यूज एक्स को निकालता और कहता चलो तुम आ जाओ। अब यहाँ पे एप मैन भी लू फेंग की तरफ देखते हुए कहता है कि चलो हम लोग तुम्हारी ताकत को देखते हैं कि आखिर तुम्हारी स्ट्रेंथ क्या है। स्नेक लेडी भी अपने फॉर्म में सोल अटैक को रेडी करती है और वो कहती है your majesty Lu Feng, मैं आपके लिए सॉरी फील कर रही हूँ।
लेकिन तभी दिखाया जाता है कि वहाँ पर एक beast god projection mid air में अपीयर हो जाता है और एक बड़ा सा बीस्ट हाउल करके उन सब की तरफ बढ़ने लगता है और वो बुल्समैन को टीयर अपार्ट कर देता है, जो कि बाद में एप मैन की तरफ बढ़ता है और स्नेक लेडी की ओर जाने लगता है और एक ही झटके में वो बैटल खत्म हो जाता है और लू फेंग ने माउंटेन के फुट को पास आउट कर लिया होता है, जो कि तीन लेवल में से पहला लेवल होता है। लू फेंग इसको पास कर देता है। लू फेंग कहता है कि ये पार्ट तो सच में इजी था। जिसके बाद लू फेंग जानता था कि वो आराम से फर्स्ट लेवल को पास आउट कर सकता है। यहाँ पे उसकी पावर भी जो इम्प्रूव हो गई थी, उससे भी वो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट था। और फिर हमें दिखाया जाता है कि लू फेंग मिड पोर्शन में जाता है, जो कि समझ लो सेकेंड लेवल के जैसा होता है। लू फेंग वहाँ जाता है, और फिर लू फेंग उसको भी आसानी से पास कर लेता है। सीन चेंज कर थर्ड पावर का दिखा, मतलब थर्ड लेवल को दिखाया जाता है, जो कि उस माउंटेन का पीक होता है। अब यहाँ पे लू फेंग को थोड़ी पावरफुल विल पावर से ट्रबल होने वाली थी, क्योंकि वहाँ के जो बंदे थे वो पहले वाले से स्ट्रॉन्ग थे, जहाँ पे लू फेंग को सीरियस होना पड़ता। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि लू फेंग उनसे भी फाइट करता है और उन सबको भी थोड़ा सा सीरियस होके अपनी पावर से हरा देता है। यहाँ पे वो कहते हैं कि योर मैजेस्टी कॉन्ग्रेचुलेसन आपको कि आपने अपने सेक्टर और प्राइमरी स्काई माउंटेन को पास कर लिया है और यहाँ पे कोई भी इंसान जो कि इसको पास आउट कर देता है तो वो डेफिनेटली टेन मिलियन इरास का एक जीनियस माना जाता है और जो इसको पास करते हैं वो ह्यूमैनिटी के मोस्ट पाइनिकल जीनियस में से एक होते हैं। यहाँ पे तीनों गार्ड्स रिवाइव हो जाते हैं और वो लोग यहाँ लू फेंग की तरफ बहुत ही रिस्पेक्टफुल होते हैं और उसके पावर से सरप्राइज भी होते हैं। यहाँ पे वो लोग रिवाइव हो गए होते हैं क्योंकि ये एक वर्चुअल वर्स में है। लू फेंग उनको कितना भी बार क्यों ना मार ले, वो फिर से रिवाइव हो जाएगा और ये एक गेम के ही जैसा था। और अब फिर लू फेंग वहीं पीक पे खड़ा होता है और अपने नीचे के जितने भी वास्ट लैंड होता है उन सब की तरफ देखने लगता है और लू फेंग इन सब के बारे में सोचने लगता है। और अब फिर यहाँ पे लू फेंग का जो प्राइमरी स्काई माउंटेन को पास करने वाली न्यूज़ होती है वो तो आग की लपटों की तरफ फैलेंगी, क्योंकि यहाँ पे एक प्राइमरी रीजन स्काई माउंटेन को पास कर पाना इतना भी आसान नहीं होता। और अब फिर हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जो कहता है कि फाइनली मैं अपने पीक पे आ चुका हूँ, सेक्टर लॉर्ड प्राइमरी स्काई माउंटेन ये मेरा एक बेंचमार्क है जो कि ह्यूमन के हिस्ट्री में काउंटलेस जीनियसेस को दर्शाएगी और यहाँ पे इन सबको कॉन्करेंट करने के बाद मैं उन सब जीनियसेस के साथ खड़ा हो सकता हूँ। मैं करंटली उन जीनियसेस में से स्ट्रॉन्गेस्ट में से एक हूँ, लेकिन देखा जाए तो जीनियस सिर्फ एक जीनियस होता है, वो एक स्ट्रॉन्ग ट्रू वॉरियर नहीं होता है। लेकिन लू फेंग कहता है एक दिन मैं भी इस यूनिवर्स के पीक पे बैठा रहूँगा। और यहाँ पे लू फेंग के मन में फाइटिंग स्पीड आ जाती है कि वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बढ़ पाएगा, जिसके बाद वो पीक स्काई माउंटेन से चला जाता है। हमें फिर सीन चेंज कर हेवनली ब्रिज का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे उस आइलैंड के सेंटर में एक ब्यूटीफुल वॉचमैन बेबिन खड़ा होता है।
बेविन के बारे में तो आप लोग जानते ही हो, जो कि वहाँ का वॉचमैन था। यहाँ पे वो ट्रिलियंस ऑफ ईयर्स से खड़ा होता है, उसको गार्ड कर रहा होता है और तभी वहाँ पे लूफेंग आ जाता है, जिसको देखकर तो बेविन स्माइल करने लगता है और वो कहता है कि your majesty Luo Feng, यहाँ बहुत लंबा अरसा हो गया है जबकि मैंने आखिरी दफ़ा आपको देखा था। तो लूफेंग मजाक करते हुए कहता है कि हाँ आपने सही कहा, ये बहुत ही लंबा अरसा हो गया था, मैं आपको मिस कर रहा था, इसलिए आपको देखने के लिए यहाँ पे आ गया हूँ। तो यहाँ पे बेविन क्यूरियोसिटी से पूछते हैं कि आप बहुत ही कॉन्फिडेंट लगते हैं, बताइए कि इस बार आप किस लेवल को एम कर रहे हैं। तो लूफेंग कहता है कि अभी के मरतबा तो मैं यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट लेवल को गे-, गेट करने के लिए <clears throat> सोच रहा हूँ। तो ये सुनकर बेविन स्टन हो जाते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट लेवल, और वो कहते हैं कि आप यहाँ पे एट लास्ट ट्वेंटी लेवल को तो पास आउट कर ले, आप ये मत कहिए कि। तो ये सुनकर लूफेंग स्माइल करता है और कहता है कि क्या अभी कोई नाइन यूनिवर्स ब्रिज में मौजूद है? तो बेविन कहता है कि नहीं अभी कोई नहीं है। तो लूफेंग स्माइल करते हुए कहता है फिर तो बहुत अच्छा है। जिसके बाद वो नाइन यूनिवर्स हेवनली ब्रिज की ओर जाता है। तो बेविन लूफेंग को देखकर बड़बड़ाते हुए कहता है कि ये बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है, इसने तो खुद के कुछ ही सालों तक ट्रेन किया है, लेकिन फिर भी ये कॉन्फिडेंट है कि ये ट्वेंटी लेवल को पास आउट कर सकता है। लेकिन तभी उसके पास एक मेल आता है, जहाँ पर एक नहीं बल्कि कई सारे मेल्स होते हैं, और बेविन अपने मेल को ओपन करता है तो उसे बहुत बड़ा शौक लगता है, जिसे देखकर उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती है कि एक बंदे ने सेक्टर और प्राइमर स्काई माउंटेन को पास कर लिया है। और यहाँ पर लूफेंग फिर से नाइन हेवनली यूनिवर्स ब्रिज की तरफ मुड़ते हुए कहता है, और वो कहता है कि लगता है वो सच में ट्वेंटी फर्स्ट लेवल के गार्डियन के साथ फाइट करने वाला है। तो अब फिर हमें सीन चेंज कर अपर एचलैंड वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी के सारी न्यूज़ को दिखाया जाता है, जहाँ पे primal chaos city के अंदर primal chaos city Westland होता है। वहाँ पे सिटी लीडर भी बैठे हुए होते हैं और कहते हैं कि लू फेंग की इम्प्रूवमेंट सच में फास्ट है, जो कि वो स्काई माउंटेन को पास कर पाया है, और इसमें भी कोई सरप्राइज की बात नहीं है। अब लू फेंग ने कहा था कि वो ट्वेंटी लेवल को पास आउट कर लेगा अपनी लॉ कॉम्प्रिहेंशन की मदद से, लेकिन ट्वेंटी लेवल को पास कर पाना उतना भी आसान नहीं है। अगर लू फेंग इसको पास कर पाएगा तो ये हिस्ट्री बन जाएगा। अब इस दरमियान बैटल के दरमियान हमें कई चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। लू फेंग इतनी आसानी से ट्वेंटी लेवल को पास नहीं कर सकता। अब इसमें उसको अपने technique, amplification, speed, energy, will power सभी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। और वो सोचता है कि वो डेफिनेटली इन सबको पास कर पाया। और यहाँ पे वो याद करने लगते हैं कि कैसे उन्होंने सोचा था कि रोंगजुन के पास लिमिटलेस फ्यूचर होगी। अब यहाँ पे आप लोग बताओ कि रोंगजुन कौन है, आपको तो पता ही होगा क्योंकि ये इस कैरेक्टर का सबसे बैडेस्ट कैरेक्टर में से एक होने वाला है। अब इसके बाद यहाँ पे वो कहता है कि उसका तो मेड इस पर से कोई कम्पीट भी नहीं किया जा सकता है। और इस टाइम तो जो लोग ये कहा करते थे कि लू फेंग कुछ नहीं कर पाएगा, वो डेफिनेटली स्पीचलेस हो जाएंगे और वो स्माइल करने लगते हैं। और फिर हमें सीन चेंज कर ब्लड रिवर कॉन्टिनेंट के एक पावरफुल फोर्ट्रेस टियांसिया पैलेस को दिखाया जाता है, जहाँ पे कई सारे बंदे खड़े होते हैं और वहाँ पे हमें काउंटलेस इल्यूजन को भी दिखाया जाता है। वहाँ से एक वर्चुअल नर्स कंपनी का बंदा भी होता है और वहाँ पे जितने भी वॉरियर्स होते हैं उस बंदे के सामने वो लोग झुक रहे होते हैं, जो कि टियांसी पैलेस का लीडर होता है। अब यहाँ पे दिखाया जाता है कि वो भी इस न्यूज़ को शॉक हो गए होते हैं और वो कहता है कि आखिर कैसे हो सकता है, ये आखिर हो कैसे सकता है। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है यू एक्स डोजो और यूनिवर्स फर्स्ट बैंक के बंदों को, जहाँ पे वो सभी रोंगजुन पे बेट कर रहे होते हैं और वहाँ पे पहले के मर्तबा जब बात हुआ था तो उन्होंने लू फेंग को भी उनमें से एक मांगा था और जबकि मर्तबा प्राइमरी के उस सिटी लीडर ने लू फेंग को अपना डिस्पल माना था तो यहाँ पे वो लोग इस बात को मान नहीं रहे होते हैं कि आखिर उन्होंने लू फेंग को अपना डिस्पल क्यों बनाया है। लेकिन देखा जाए तो इस न्यूज़ के आने के कारण यहाँ पे उन सबको सोचने पर भी मजबूर कर दिया था और इन सब के कारण वो लोग हार का भी सामना कर रहे होते हैं। वहाँ का जो लीडर होता है वो कहता है कि सेक्टर और प्राइमरी स्काई माउंटेन्स यहाँ के स्ट्रॉन्गेस्ट जीनियसेस को दिखाता है। यहाँ पे उसकी लॉ कॉम्प्रिहेंशन आराम से किसी नाइट लेवल के एक स्टेप पीछे है। यहाँ तक कि रोंगजुन की इम्प्रूवमेंट भी फास्ट है, लेकिन लू फेंग के मुकाबले वो बहुत ही स्लो है। अब यहाँ पे ऐसे ही कई सारे बातें होने लगती हैं और ये सब वही पुरानी बातें होती है जब वहाँ पे वो लोग लू फेंग और रोंगजुन के बारे में डिबेट कर रहे होते हैं कि आखिर इनमें से कौन स्ट्रांग है। देखा जाए अब फिर से यहाँ पे बातें होती है और वो कहते हैं कि आखिर उसकी पर्सपेक्टिव कितनी ज़्यादा हाई होगी, उसकी बुलान की इनिशियल टैलेंट भी उससे ज़्यादा हो चुकी है, उसकी कैरेक्टर भी उसकी वीकनेस नहीं है, आखिर ऐसे कैसे हो सकता है। अब यहाँ पे वो लोग लू फेंग और रोंगजुन के बारे में ही बात कर रहे होते हैं। अब यहाँ पे ऐसी पुरानी पुरानी बातें हो रही होती है, इसको मैं स्किप कर रहा होता हूँ जो कि फालतू बातें होती है। अब फिर हमें सीन चेंज कर सिटी लीडर टियांसी पैलेस को दिखाया जाता है, जहाँ पे वो इन सारी न्यूज़ को सुनकर तो सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें ये न्यूज़ हजम नहीं हो रही होती है। वो यहाँ पे दुखी मन में बैठे हुए होते हैं कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि ये वही लोग होते हैं जिन्होंने रोंगजुन पर बेट लगाया होता है। वो कहता है कि हम लोग हार चुके हैं, रोंगजुन तो उस जीनियस के सामने कुछ भी कंपेयर नहीं किया जा सकता है, रोंगजुन तो सच में एक डिसअपॉइंटमेंट है। तो वहाँ पे नाइट्स होते हैं, वो कहते हैं कि हम लोग इसको ब्लेम नहीं कर सकते हैं, लू फेंग की इम्प्रूवमेंट बहुत ज़्यादा क्रेजी है, हम लोग सब उसके हाई अचीवमेंट्स को जानते थे, लेकिन हमने कभी भी ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि उसकी इम्प्रूवमेंट इतनी ज़्यादा फास्ट होगी और कुछ मिलियंस ऑफ ईयर्स में यहाँ तो कोई डाउट नहीं है कि रोंगजुन एक पाइनिकल एम्पायर बन जाएगा।
लेकिन उसका ये चांस है कि वो इन समय समय में एक नाइट बन जाएगा। यहाँ पे सभी लोग ऐसे ही हैरान हो रहे होते हैं, परेशान भी होते हैं। अब यहाँ पे लू फेंग की जो प्राइमरी स्काई स्काई माउंटेन की जो न्यूज़ होती है पास होने की, वो सब जगह फैल गई होती है। काउंटलेस वॉरियर्स शौक हो चुके थे और कई सारे बंदे जो कि लू फेंग के दुश्मन थे वहाँ पे उससे नाराज़ हो रहे होते हैं। यहाँ पे उन्हें विश्वास नहीं होता कि आखिर कैसे हो सकता है, आखिर ये कैसे हो सकता है, लू फेंग कैसे कर सकता है। अब यहाँ पे लू फेंग ने जिस कारनामे को किया था उससे आराम से लू फेंग एक नाइट की पावर को होल्ड कर सकता है फ्यूचर में, और सब लोग इन्हीं सब के बारे में सोच रहे होते हैं। अब यहाँ पे बहुत ही बकवास है क्योंकि एक ही चीज़ को बार बार कैरेक्टर बाय कैरेक्टर चेंज करके दिखाया जा रहा है, तो इसको मैं स्किप पे स्किप करता जा रहा हूँ। और अब फिर हमें वर्च वन वर्स यूजियांग माउंटेन के एक रेस्टोरेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे वाइट आर्मर बुलान होता है, साथ में रोंगजुन भी साथ ही में खड़ा होता है और वहाँ पे एक और भी बंदा होता है जो कि कोई और नहीं वूका होता है। वूका इस्तेमाल करते हुए कहता है कि यहाँ पे आओ, बैठो बैठो, तुम दोनों यहाँ पे बैठ जाओ। जिसके बाद वूका वहाँ के सारे स्टाफ को वहाँ से जाने के लिए कहता है, सब लोग वहाँ से चले जाते हैं। अब स्टाफ के जाने के बाद वूका वहाँ पे वाइन को प्योर करते हुए कहता है कि क्या तुम ये सारी चीज़ें जानते हो? तो बुलान कहता है कि हाँ मैं जानता हूँ। यहाँ पे रोंगजुन की भी वॉइस हैवी होता है और वो कहता है कि मैंने यहाँ पे कहीं एक्सपेक्ट नहीं किया था कि यहाँ पे टेन थाउजेंड ईयर्स के पास उसकी स्ट्रेंथ इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी। वूका भी कहता है कि हाँ पिछली मर्तबा हम लोग एब्सोल्यूट बिगनिंग में ब्रदर्स हुआ करते थे, तुम मैं लूफेंग यहाँ पे सभी प्राइमरी रीजन में एक साथ इंटर किए थे और रोंगजुन तुम्हारी इम्प्रूवमेंट्स भी एक साथ बढ़ रही थी। लेकिन देखा जाए तो डोमेन लॉर्ड में प्राइमरी रीजन मेंबर्स होने के साथ ही लूफेंग यहाँ पे प्राइमरी रीजन का मेंबर बन गया था। बोला रोंगजुन तुम दोनों यहाँ प्राइमरी रीजन के सेक्टर लॉर्ड्स के अंदर आ चुके हो। यहाँ पे बुलान इन सारी पीछे जितनी भी चीज़ें होती है उन सबको याद करने लगता है कि कैसे वो टेन थाउजेंड ईरा का एक एब्सोल्यूट जीनियस माना जाता था, जिसकी जो इनक्रेडिबल लेट होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। और अभी के मर्तबा में बताया जाता है कि बुलान भी वो भी सेक्टर लॉर्ड में आ चुका था। और बात रही रोंगजुन की तो वो इतना ज़्यादा फास्ट नहीं काम कर रहा था, लेकिन फिर भी उनकी जो स्पीड थी वो फास्ट और फास्ट होते जा रही होती है। यहाँ तक कि बुलान पहले से भी ज़्यादा अपने आप को इम्प्रूव करना शुरू कर दिया होता है। और यहाँ पे जब लूफेंग प्राइमर के उस सिटी लीडर का जब से डिस्पल बना है तो उसकी अचीवमेंट लूफेंग से पीछे होती जा रही होती है और सब लोग यहाँ पे बात कर रहे होते हैं, जबकि रोंगजुन की भी यहाँ पे बातें छिड़ती हैं। अब दोनों प्राइमरी रीजन सेक्टर लॉर्ड्स के बंदे थे, सब में क्वालिफिकेशन बैटल होती है। अब बुलान यहाँ पे एब्सोल्यूट बिगनिंग रीजन के अंदर आ चुका था, लेकिन अभी भी रोंगजुन प्राइमरी रीजन में ही रह रहा था।
आपको यहाँ पे मैं समझा दूँ कि प्राइमरी रीजन सबसे बेस्ट प्लेस है कल्टीवेशन के लिए, वहीं पे एब्सोल्यूट बिगनिंग रीजन ये सेकंड नंबर पे आता है कल्टीवेशन के लिए, और रोंगजुन अभी प्राइमरी रीजन में मौजूद है और बुलान अभी एब्सोल्यूट बिगनिंग रीजन में था। अब पहले के मर्तबा लू फेंग भी पहले एब्सोल्यूट बिगनिंग रीजन में था, बाद में वो कंप्लीट करते करते प्राइमरी रीजन में आया होता है। यहाँ पे अभी रोंगजुन बुलान से भी आगे निकल गया होता है कल्टीवेशन के मामले में। या फिर हमें दिखाया जाता है उन सारे बंदे को जो कहते हैं कि यहाँ पे उसकी इम्प्रूवमेंट बहुत ज़्यादा फास्ट है। यहाँ पे 8000 सालों में मैंने नहीं सोचा था कि उसकी लॉ कॉम्प्रिहेंशन मेरे से भी आगे निकल जाएगी। अब बुलान उसे कहता है कि उसे सब पास करने के लिए मेरे पास सिर्फ एक ही रास्ता है। अब वुका और रोंगजुन भी उसकी तरफ देखने लगते हैं कि आखिर वो क्या करना है। अब यहाँ पे बुलान कहता है कि हमें एक नाइट बनना होगा, नहीं तो हम लोग उससे बहुत ही पीछे हो जाएंगे। तो रोंगजुन कहता है कि हाँ, अनलेस कि हम लोग एक नाइट न बने हम लोग उसे कभी भी सरपास नहीं कर सकते हैं। तो ये सुनकर वुका वाइन की ग्लासेस को उठा कर कहता है कि हम लोग यहाँ पे बहुत ही मेहनत करेंगे, मेरा एम तो यहाँ पे एम्पायर बनना है, तुम दोनों नाइट बन सकते हो और हम लोग साथ में करेंगे। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि वुका मरी बहुत ही रईस घर से आता है, इसलिए उससे इतना कल्टीवेशन की फिक्र नहीं होती। अब रोंगजुन भी और बोलान दोनों अपने ग्लासेस को उठाकर वाइन को टोस्ट करते हैं और एक साथ चीयर्स करते हैं और कहते हैं कि हम लोग मेहनत करेंगे। और फिर तभी उनके पास एक और तीन मेल्स आ जाते हैं जो कि हर एक के पास आए हुए होते हैं। यहाँ पे उन्हें देखकर तो सबको विश्वास नहीं होता कि लू फेंग ने तो 20 लेवल ऑफ हेवनली ब्रिज को भी पास कर लिया है। यहाँ पे ये सही था कि लू फेंग ने स्काई माउंटेन को पास कर लिया है। इसके मर्तबा ये हुआ कि लू फेंग के पास एबिलिटी थी कि वो 20 लेवल को भी पास कर सकता है। इसके कारण तो ये सारी न्यूज़ को सुनकर तो वो भी हताश हो जाते हैं। अब देखा जाए तो लू फेंग 20 लेवल को पास करके ट्वेंटी फर्स्ट में चला गया था, जो कि एक स्टेप दूर था। अब ट्वेंटी फर्स्ट लेवल को अगर लू फेंग पास आउट कर दिया तो ये हुआ कि लू फेंग आराम से एक नाइट को बन सकता है, उसकी पावर एक नाइट जितनी हो जाएगी। और अब फिर हमें सीन चेंज के उसी ब्रिज का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे लू फेंग 20 लेवल से ट्वेंटी फर्स्ट लेवल की और आगे बढ़ने लगता है। हमें उसी गार्जियन को दिखाया जाता है जो कि उसके बारे में देख रहा होता है। यहाँ पे बुलान कहता है कि जो गार्जियन ट्वेंटी फर्स्ट में मौजूद है, जो कि लू फेंग से फाइट करने वाला है, उसकी कॉम्प्रिहेंशन एक नाइट के बराबर है। वो लू फेंग की तरफ देख रहा होता है और कहता है कि क्या लू फेंग इसको पास कर पाएगा या फिर नहीं। और लू फेंग को भी दिखाया जाता है जो कि इन्हीं सब के बारे में सोच रहा होता है और वो कहता है कि मैं ये देखना चाहता हूँ कि क्या मैं अपने सेक्टर लॉर्ड के वर्ल्ड एनर्जी को लेकर क्या मैं एक नाइट के लॉ कॉम्प्रिहेंशन के अगेंस्ट फाइट कर सकता हूँ या फिर नहीं। और अभी यहाँ पे लू फेंग की आंखों में पूरी तरह से फाइटिंग स्पीड मौजूद होती है। लू फेंग जानता है कि वो जीत तो नहीं पाएगा, लेकिन फिर भी लू फेंग अपनी पूरी जी जान लगा देने वाला है ताकि वो यहाँ पे जीत कर दिखा सके और वो यहाँ पे इसके पावर को भी टेस्ट कर सके। तो इसी के साथ ये वीडियो भी ख़त्म होती है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।